नमस्कार दोस्तों मैं दिलनवाज खबर सिमान चल से अभी हम मौजूद है पोठिया परखंड के आमबारी बुद्रा डोक नदी में यहां एक घाट है और इस घाट में अब लोग नाउस से इस पार उस पार आना जाना करते थे अभी आप देख रहे हैं यहां एक ब्रीज ब कर लग बख दो तीन में तयार हो जाएगा तो कहने का मतलब यह था कि पहले हम लोग तो पोठिया परखंड हम लोग को तीन-चार पंचार इस पार है और बाकि इस पार रोड डॉड ने दीके इस पार पोठिया परखंड भी और एक पच्छिम बंगाल का बहुत बड़ा मा बहुत बढ़ा मार्केट है मातर दस से पंद्रों मिनिट में हम लोग अगर ब्रीज तैयार हो जाते है तो इस्लामपूर पहुच जाएंगे यह यह चछी पूल देख सकते आप अभी यही एक मातर सहारा है इससे लोगों का अना जना है बहुत जल्ड इससे लोगों को निजा हो जाएगा मार्च अपरिल तब इस पूल में रणिंग शुरू हो जाएगा और काम भी कुछ पिछले कुछ दिनों से हम लोगों ने इस मुद्दे को लेकर बाद भी किया था काम रुकावा था काम आवाज उठाए डियम साब के बास हम लोग गये थे तो उसका असर भी द जी विल्गुल सर हम लोगों को बहुत दिक्कत होता था ऐब जो है भी लेकिन अब जो है यह पूल बनकर तयार हो रहा है तो सबसे ज्यादा हम लोगों को फाइदा होगा कि हम लोग हर मेने लगबग दो-तीन बार परखन कार्याले से सत्वा साथते हैं और अना-जना बैठेक वगरा में अना-जना होता ही रहता है इससे पहले हमें चिचावारी होता हुआ लगबग 15-20 किलोमेटर का फासना पंदरर 20 ने लगबग 50 किलोमेटर लगबग करते हैं अभी जब पानी भर जाता था तो पानी भर जाने के कारण हम लोग इधर से आना-जना बंद कर देते थे नाव था और नाव से हमेशा खत्रा बना वहा रहता था कि कब क्या अनुहुनी हो जाए इसलिए हम लोग जो है ठागुरें जो रूट होता हुआ चिचावा तो और इससे फूल बनने से क्या फाइदा होने वाला है बताइए से सिर्फ परखंड कारियाला तक इमले जाने आने जाने तक ही फाइदा नहीं है इसे बड़ा एक हमारा यहां पसिम नंगाल मार्केट है और यहां का जो घना आवादी है वैपार संबंदी भी बहुल ज्य बहुत बसुगराप